चलो यह कहता एक बैलून आप मासे हम इस डिसेंडिंग डाउनवाड चलो एक बैलून है वो डाउनवाड डिसेंड हो रहा है चलो एक बैलून बना लेते हैं यह बैलून और यह नीचे आ रहा है बैलून इसमें एर है और वो नीचे डाउनवाड आ रहा है descending downward with acceleration A and A is less than G, ध्यान देना, यह बैलून नीचे आ रहा है, ठीक है, how much mass should be removed from it, so that it will move upward, अब इस बैलून से मैं कितना mass बाहर निकाल लूँ, जिससे यह ऊपर जाने लगे यार, तो अगर बैलून नीचे आ रहा है, तो इस पे forces कौन कौन से लग रहा है, सबसे पहले यह देखो, अगर बैलून नीचे आ रहा है, तो नीचे क्यों आ रहा है, क्यो उपर लग रहा होगा, air का force, ठीक है, उसको मैं F बोल दे रहा हूँ, जो air upthrust लगा रही होगी, थोड़ा सब अगर फुलीड पड़े हो, तो आपको पता होगा, कि air चारो डिरेक्शन में resultant, net air का resultant force upthrust है, जो भी air ऐसे force लगा रही है, वेक्टर, उनसा भी वेक्टर को resolve करने के बाद जो भी आया है, वो उपर है, अब obviously mg ज्यादा है, तभी तो नीच आ रहा है, और उपर कैसे जाएगा, जब F ज्यादा होगा, ठीक है, तो पहले case में, पहले case में, equation लिखू मैं, बोलो, mg minus air का force F, mass of the balloon, और acceleration A, equation number first, अब यह कहता है, मैं इसे कितना mass बाहर निक है, ठीक है, चलो, तो मालो, इस balloon से, इस balloon से मैंने कुछ mass, ठीक है, कुछ mass मैंने निकाल दिया, m0, m0 मैंने बाहर निकाल दिया, जिससे mg क्या हो गई, कम हो गई, अब जो air force लगा रही है, अब thrust ज्यादा हो गया, और इस पे जो ground का force था, जो earth लगा रही थी, mg कम हो गया, तो यह x-lesson से ज्यादा हो गया, तो अगर मैंने इस में से m0 mass निकाल दिया, तो इसके पास mass बचा कितना, m-m0, m-m0, तो अब इसका equation लिखो, ठीक है, अब इसका equation लिखोगे, तो अब क्या equation लिखों बोलो, तो f t, f balloon air का force, minus m-m0, m-m0 z, mass इसका m- हो गया होगा, ठीक है, इसका m-, अब m-m0, m-m0, multiplied by x-lesson 2, यह दोनो equation, यह दोनो situation का equation, पहले बहले नीचे आ रहा था, तो air का force उपर लग रहा था, mg ज़्यादा थी, तभी नीचे आ रहा था, अब जब मैं कुछ mass निकाल दिया, तो यह हलका हो गया, और हलका हो अब इन दोनो equation को solve कर लेंगे, तो हमें m-0 मिल जाएगा, चलो solve करते हैं, तो इसमें multiply करते हैं, f-fmg, minus plus m-0z, that is equal to m-a, minus m-a, ठीक है, clear है, चलो, f-mg कितना है, f-mg, यहां से f-sign लगा दोगे, तो f-mg is equal to minus m-a के equal होगा, यहां से, और यह ले जाके यहां पर रख दू, ठीक है, f-mg कितने के equal है, minus m-a के, तो minus m-a इधर से आया, m-0z इधर से आया, और m-a इधर से आया, और minus m-a, अब हम लोगों को क्या चाहिए, हम लोगों तो m-a चाहिए, और m-a कहा है, यहां है, यहां है, तो इसका मतलब है हुगा, कि m-a इधर आया, तो m-a, m-a common हो गया, और a plus z बचा, और यह उदर गया, तो यह आजाएगा 2 m-a, तो इसका मतलब है हुगा, मनला बगर इतना मास निकाल दोगे तो बैलून ऊपर जाने लगेगा इतना मास रिमूब कर दोगे तो बैलून ऊपर जाने लगेगा कर दोगे कर दो इतना मास रिमूब कर दोगे तो बैलून ऊपर जाने लगेगा कर दोगे कि अ इतना मास रेचे प्डेवा है झाल झाल